दानियूस इंडिया में आपका स्वागत है चलिए डालते हैं आज और अभी की खास खबर पर आपको बता दे कि इतने दिन बाद याने 15 सितंबर से लेकर अब इन शबो को जो की नाओ में फस गए थे उन्हें निकाल लिया गया है और अब इन शबो को पोस्ट माटम के लिए भेज दिया गया है जब शबो को निकाला जा रहा था शबो बेहत ही बुरी आवस्था में हो क्योंकि काफी दिन से उसी में पड़े हुए थे दर्मांडी सत्यम दल ने मंगलवार को नाओ को बाहर लाने में सफलता प्राप्त की है सत्यम दल ने नाओ के निचले भाग को रसी के जरिये बाहर निकाला मगर पूरी तरह सी नाओ गल गई थी तूट गई थी आपको बता पाज़रे